हाँ हम देखेंगा किस तरीके से हम गर हम फाॉंटन किट में एसेंबल कर सकते हैं किसी फॉंटन के साथ ज dépend को तरीके से काउनकं से पप में असेंबल की जा सकती है इसका हम गार्डन में होँ में यूस कर सकते हैं कि पाउजों नोजलस होती हैising यह हम डिफरेंट डिफरेंट पंप्स में यूज कर सकते हैं इसका उसके साथ यह कुछ पटेश्मेंट और भी है यह मश्रूम है इस मश्रूम को हम बढ़ा और कटा सकते हैं उसके फ्लो को करेंगेंट और यह ब्लूम में और इसके फ्लो को कंट्रोल करने के लिए हम इसका उसका उसका है देखते हैं कि हम पंप्स कैसे कैसे इसको असेंबल कर सकते हैं तो एक मुजली यह है और एक नोजल मेरे पास और भी है, जो कि हम इस वाले पंप में लगा कर देख सकते हैं, कि कौन-कौन से पंप में हमारे नोजल यूस हो सकते हैं, और इसके लाभा ये फोर फ्री नोजल से और भी हैं, ये हम डुपरेंट पंप में जैसा कि आपके पास अगर पहले से ही कोई आप उसमें लगा सकते हैं, तो आईए देखते हैं, कैसे हमें रसेंबल करना है, completely इसको थोड़ा से लूज करेंगे, पर जागे इंटाइट करेंगे, ये हम अभी लगा रहे हैं, मश्रूम, पर इसके बाइट के दूसरे साइड में हम कंट्रूलर लगा देंगे, और कंट् आइटली पंप में टाइटली फिट कर देंगे, इस तरह के से ही है, रेडी हो गया, और मेरे पास एक ये दूसरा भी है, जो मैंने पहले से रेडी किया हुआ है, इसमें सिर्फ ये ब्रूज लगा देंगे, ब्रूज लगाने के बाद, दूसरे पंप में लगा के तो हमारे पास ही सोगो के WP 8000 आप लेख रहे हैं, उसी एक और जो है, मत बस 5000, 6000, 7000, 8000 आता है, और एक और आता है, जिसमें कि हम WP 102, 103, 105 ये सारे मोडल्स में डिफरेंस क्या है, जैसे 5000, 6000, 7000, 8000, तो इसके फ्लो कंट्रोल, फ्लो स्पीड पे डिमेंड करता है, आप दो उसके फ्लो चाहते हैं, या पर आपका अपका प्लो कंट्रोल चाहते हैं, या पिब आपका बड़ा है, तो उस दो अटम के लिए फ्लो कि वहार थी आपका यूज कर सकते हैं, जैसे कि हमारा पन जिरो टो है, ये मैक्समा हाइड है 2.5 मेटर है, अच्छा थाइबी तक क हाँ इसकी हाइट काफी ज़्यादा है तो हाइट के अकॉर्डिंग हम छूज कर सकते हैं तो इसका सोबो F-T-100 ठीक, थैंक यू